साथियों नमस्कार, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों मैं हूँ ऋषि और आपका अपने यूट्यूब चैनल। दोस्तों आप लोग कैसा है? सब ठीक है। दोस्तों आज एक स्पेशल वीडियो लेके हो, किसके लिए दोस्तों सभी को पता हो गया होगा, sscgd 2024 के लिए दोस्तों बेस्ट एक वीडियो लेके आए हूँ, क्योंकि ये जो पेपर में एनालिसिस किया था, जो गया था मैं एग्जाम सेंटर हॉल में भी जाके भी इसका पूछताछ किया कैसा पेपर है क्या नहीं है, इस बार इतना इजी क्यों आ रहा है, इसका रीजन क्या है, क्या हाई कट ऑफ जाएगा इसके लिए, और ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट का भी इस बार अटेम्प्ट किया 60 क्वेश्चन से भी ऊपर है दोस्तों अटेम्प्ट किया है। इसलिए मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा आपका कट ऑफ ज़्यादा या कम जाएगा दोस्तों। और इस वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना। दोस्तों अभी तक जो पेपर है जो आया है बहुत ही इजी आया है। सबसे ज़्यादा जो इजी आया है जीके रीजनिंग हो गया, मैथ्स भी इजी है, हिंदी भी इजी है। थोड़ा सा क्या है मैथ्स या रीजनिंग में थोड़ा सा क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा लंबा कर दिया है, उसमें पढ़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बट ये बहुत ही इतना टफ नहीं आया दोस्तों, हार्ड नहीं है। इसलिए क्या है बहुत कैंडिडेट अटेम्प्ट किया है क्वेश्चन। अभी देखिए लगभग भाई है 60 क्वेश्चन तो मिनिमम अटेम्प्ट किया है। 60 क्वेश्चन रहने दीजिए, 50 क्वेश्चन तो एक परसेंटेज हिसाब से अभी तक 50% तक मतलब सभी कैंडिडेट अटेम्प्ट किया है। 50 क्वेश्चन हो गया तो दोस्तों कितना 100 मार्क। ये वेस्ट बंगाल में ऐसा हो रहा है, ताकि वेस्ट बंगाल में पिछली बार भी आपको 70-75 से सिलेक्ट हो गया था, और इस बार दोस्तों जितना मैं कैंडिडेट को ये क्या है सब लगभग 50 क्वेश्चन किया ही किया है दोस्तों। और एक एक्यूरेसी आप लगाएगा तब 50 क्वेश्चन हो गया तो 100 मार्क आपका। कट ऑफ देखिए एससी हो एसटी कोई भी हो मतलब लगभग इतना है। कट ऑफ इस बार हाई जाएगा दोस्तों, कितना तक जा सकता है मैं वो आप लोगों को बताऊं। इस बार 80 प्लस रहने का भी बहुत संभावना है दोस्तों वेस्ट बंगाल में भी, और बाकी जगह में भी आप लोगों को जितना था उससे भी इस बार प्लस हो जाएगा, क्योंकि इस बार माइन पॉइंट जीरो पॉइंट टू फाइव है निगेटिव, पहले था 0.50 और इस बार है क्या 0.25। इसलिए दोस्तों जो भी कैंडिडेट आ रहा है आप लोग कोशिश करना है 80 क्वेश्चन है पूरा कवर करने के लिए। ऐसा इजी आया, टाइम का मतलब क्या है, टाइम के लिए क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हो पा रहा है आदमी का आंसर। बाकी आप लोगों को इजी आया है सबसे। थोड़ा सा आप लोग ऐसा नहीं करना कोई पेशाब करने टॉयलेट चला जाता है, पेशाब करने के लिए चला जाता है, बहुत आदमी का ऐसा हुआ पेशाब करने के लिए चला गया 10 मिनट तो वैसे निकल गया है। वैसा नहीं करना आपको, पहले आपको सब कुछ फ्रेश होना है, उसके बाद आप एग्जाम हॉल में जैसे जाएगा आपको ज़्यादा जो पहले बता रहा है बहुत कैंडिडेट रीजनिंग पहले कीजिए, जो भी इजी आया वही क्वेश्चन पहले कीजिए, थोड़ा बहुत बाद में आप लोग ऐसा करना है, बाद में आपको जिसमें टाइम लगता है वो लास्ट तक रखिए।
और चारों पार्ट में जो भी कैंडिडेट नहीं दिया, चारों पार्ट में आप कवर करने के लिए पहले से आपको टाइमिंग रेडी करके रखिए, नहीं तो बाद में आपको बहुत दिक्कत पड़ सकता है। और आप लोगों को इस बार 80 क्वेश्चन से लेके 70 क्वेश्चन से लेके 80 क्वेश्चन के अंदर जो भी कैंडिडेट मतलब अटेम्प्ट करेगा उनका नौकरी होने के लिए एकदम ठीक रहेगा, क्योंकि इस बार जहाँ पे 75 गया था उधर 80 आराम से जाएगा और जहाँ पे 120 गया था उधर 130 आराम से पहुँच जाएगा। दोस्तों इस बार 5 से लेके 10 मार्क तो ज़्यादा जाएगा पिछली बार के अनुसार, इस पर ज़्यादा जाएगा कट ऑफ दोस्तों। इसलिए मैं बताना चाहता हूँ जो भी कैंडिडेट दे दिया वो तो दे दिया, अभी जो आ रहा है जो इसका है आगे वो अच्छा से मेहनत कीजिए, तैयारी कीजिए और टाइम का थोड़ा सा वैल्यू, टाइम का थोड़ा सा देखिए, टाइम ज़्यादा वेस्टेज नहीं करना है। टाइम एक पार्ट में कितना टाइम लगता है आप घर में ही आप कोशिश करना है, अ, मतलब कम टाइम में आप कवर कर सकता है, नहीं तो आपका बहुत ही नुकसान हो सकता है। और जो भी कैंडिडेट मतलब, अ, सोच है ना 30 क्वेश्चन किया है, मैं कुछ किया है, 25 क्वेश्चन करने से इस बार नहीं काम चलेगा, लगभग 50 क्वेश्चन से ऊपर ऊपर ही आपका रहना पड़ेगा, तभी तो आप इस बार सिलेक्ट हो सकता है। 45 क्वेश्चन से भी ऊपर आपको रखना पड़ेगा तब तो आप निश्चित रहेगा, क्योंकि आपका माइनस होने से भी मिनिमम 80 मार्क्स से आपको जो नॉर्थ ईस्ट हो, नॉर्थ ईस्ट में भी आपको इस बार कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, वेस्ट बंगाल में भी और बाहर में भी जो भी है 5-10 तो आपको बढ़ना है दोस्तों इस बार। बाकी दुखी नहीं करना है दोस्तों, दुखी नहीं होना है, अच्छा से अभी पढ़ाई करते रहो, जिसका आगे एग्जाम है जिसका हो गया आप फिजिकल के लिए तैयारी कीजिए। और वीडियो इतना ही है दोस्तों, जो भी कैंडिडेट मैं बोलना चाहता हूँ, और इस बार सिलेक्शन हो जाए, जिसका सपना है पूरा हो जाइए। पिछली बार फिजिकल में बहुत ही आउट हुआ था और आप ऐसा गलती मत करना ताकि फिजिकल में आउट हो जाए इतना मेहनत करने के बाद। वीडियो कैसा लगा, वीडियो हेल्पफुल हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना। जय हिंद।